आपके पर्सन की तरफ से जो राशि निकल के आई है वो है Aries, Leo, Virgo, Cancer, Scorpio, Pisces. Significantly यहाँ कैंसर एनर्जी है और आपके साइड से जो कार्ड निकला है वो है Taurus, Virgo, Capricorn, Leo, Aquarius. यहाँ पर मैं जो देख रही हूँ, आप दोनों की जो एनर्जी है वो काफ़ी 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 कंफ्यूजिंग है और क्लूलेस है। मतलब आप दोनों ही नहीं जानते आखिर इस रिश्ते का मतलब फ्यूचर क्या है, हम्म, ये रिश्ता कहाँ जाएगा, कहाँ तक जाएगा। दोनों को मतलब किस दिशा जाना है वो रास्ते का पता ही नहीं है। ये क्या होगा, क्या करोगे, किस दिशा जाओगे, ये पास दोनों के पास ही कोई आइडिया नहीं है। आप दोनों ही क्लूलेस, हेल्पलेस मुझे यहाँ पे दिख रहे हो और आपके पर्सन काफ़ी लॉस्ट फील कर रहे हैं। आप दोनों ही मतलब हाथ, आप दोनों ने ही हाथ अब हाथ उठा लिया है। पता नहीं क्या होगा इस रिश्ते का, आप दोनों ने ही छोड़ दिया है, जो होगा देखा जाएगा। यहाँ पर आपके पर्सन की एनर्जी होपलेस एंड हेल्पलेस की एनर्जी यहाँ पर मुझे दिख रही है। यहाँ पर आपके पर्सन ने अपना पूरा शस्त्र पूरा डाल दिया है। फ्रेंड्स, यहाँ मैं देख रही हूँ आपके पर्सन के दिन एक एक दिन बड़ी मुश्किल से कट रहे हैं। वे अपना दिन पूरा घसीट घसीट कर खींच खींच कर मतलब चल रहे हैं। उन्हें कुछ नहीं पता कैसे अपने आगे दिन कैसे निकलेंगे आपके बिना। आपके पर्सन बहुत मतलब खींच खाच के दिन निकाल रहे हैं, बट वो मतलब दूसरी तरफ आप इस पर्सन को बहुत प्यार करते हो और आप भी ये जानते हो कि ये पर्सन आपको बहुत प्यार करते हैं, बट आप भी हेल्पलेस एंड होपलेस हो। आप मतलब चाह के भी कुछ नहीं कर सकते और आप भी मतलब कुछ ऐसा ही लोनलीनेस, क्लूलेस फील कर रहे हो, बट आप फिर भी इस पर्सन को बहुत प्यार करते हो। यहाँ पर मैं आपकी करंट फीलिंग देख रही हूँ। आपने इस रिलेशनशिप से मतलब खुद को निक, मतलब निकाल निकाला है, मतलब आपके पास कोई उपाय नहीं है, दूसरा कोई रास्ता नहीं है। आपने अपने दिल को बड़ी ही मुश्किल से अपने दिल को संभाला है एंड आपके पार्टनर को दिल से, दिमाग से आपने निकाला है। ये बहुत मतलब कठिन काम है, लेकिन आपने फिर भी इसे किया। फ्रेंड्स, आपने बड़ी मुश्किल से इस पर्सन को अपने दिल से निकाला है, पर दिमाग में इस पर्सन के जितनी भी मेमोरीज है अभी भी है, ठीक है। इस पर्सन के साथ आपके मतलब जितने भी मेमोरीज है वो सब यादें आपका जीना दुश्वार कर रही है। आपका दिल कहता है कि इस पर्सन से रीच आउट करूँ, कॉल करूँ एंड सब ठीक कर दूँ, बट आपने अपने दिल पर पत्थर रख कर मूव ऑन मतलब मूव ऑन करने का डिसीजन ही ठीक समझा है।
आपने मूव ऑन का जो सोचा है ना, तो ये डिसीजन मुझे भी बहुत ठीक लग रहा है, ठीक है। और आप ये भी सोचते हैं कि अभी कोई फ़ायदा नहीं है, कोई होप नहीं है, यहाँ बेस्ट है कि आप यहाँ से मूव ऑन करें। आपकी एनर्जी यहाँ पर मूवमेंट को दिखा रही है, ठीक है। आप आ, मतलब कष्ट करके दिल को समझा कर अब लाइफ में जो होगा देखा जाएगा बोलकर ये सोचकर आगे तो बढ़ रहे हैं, आप आगे बढ़ रहे हैं, आप अपने लाइफ में और अच्छा कर रहे हैं, आप सच में अपने लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे हैं, सब कुछ आपके लाइफ में अच्छा हो रहा है, बट आपके दिल के अंदर कुछ हलचल मची हुई है, ठीक है। आप कितने भी ऊपर से हैप्पी हो, आपने अपने पर्सन को अवॉइड किया, इग्नोर किया, उसे छोड़ दिया, लेकिन कहीं ना कहीं आप बहुत ही अकेलापन महसूस कर रहे हो। जहाँ तक मैं यहाँ पे देख रही हूँ, आप अपने पर्सन से कुछ मतलब पूछना चाहते हो, आपके दिल से ये आवाज़ निकली है, जहाँ तक मैं यहाँ पे मुझे दिख रहा है। आपके दिमाग में, आपके दिल में हज़ारों सवाल है, आपके दिमाग में क्वेश्चन का मतलब पहाड़ बन गया है। मैं देख रही हूँ इन द पास्ट आपके पर्सन के साथ आपकी बहुत सारी फाइटिंग हो गई थी, आर्ग्यूमेंट हो गए थे, हाँ, और आपने बातों बातों में बहुत कुछ ऐसा बोल दिया आपके पर्सन को, क्योंकि आप चाहते तो हो कि एटलीस्ट ये पर्सन, आप इसलिए मतलब आपने बोला चाह कि ये पर्सन एटलीस्ट फाइट करके भी कुछ तो बोले अपने दिल की बात। You feel very alone and you want to reach out to them. यहाँ I am seeing you keep yourself very busy. आपने खुद को इतना बिजी रखा है कि मतलब उनके ख्याल को भी आपके दिमाग तक पहुँचने नहीं दे रहे हो, अपने दिल तक दस्तक देने नहीं दे रहे हो। तो यहाँ पर जो बिजी एनर्जी आपकी दिख रही है मुझे, ठीक है। और यहाँ पे मोस्टली यहाँ मैं देख रही हूँ आप शायद यूट्यूबर, कंटेंट क्रिएटर खुद हो सकते हो। आपने अपने लाइफ में बहुत कुछ कर रखे हैं, आप अपने आप को बिज़ी, बहुत बिज़ी करके रखा है आपने, ठीक है। आपने अपने आप को इसलिए बिज़ी करके रखा है ताकि इस पर्सन का ख्याल तक आपके मन में, दिल में, दिमाग में कभी ना आए। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे देख रही हूँ आपकी एनर्जी, आपकी लाइफ में आपने अपने आप को इतना बिज़ी करके रखा है कि मतलब आप मतलब कुछ भी टेंशन लेने से भी डरने लगे हैं। लेकिन कुछ भी हो, मतलब आप ऐसे पर्सन मुझे अभी दिख रहे हो, अगर आपके लाइफ आपकी लाइफ में लव नहीं है तो आपकी लाइफ में कुछ नहीं है, ठीक है। तो आप मतलब बहुत लोनली लोनलीनेस, मतलब बहुत ही सैड, बहुत बहुत सैड एनर्जी दिख रही है मुझे। और भले ही आपने अपने आप को स्टॉप कर दिया है इसको, इस आदमी मतलब इस पर्सन को चेसिंग करने में, लेकिन फिर भी मैं देख रही हूँ कि आप कहीं ना कहीं से इस पर्सन को ऑब्सेसिवली स्टॉक कर रहे हैं। ये पर्सन कि ये पर्सन आपके बारे में कुछ तो बोल रहे हैं कि नहीं, क्या कर रहा है ये पर्सन, क्या मतलब या कुछ तो बोल रहा है आपके बारे में, ये इंसान मुझसे प्यार करता है या नहीं, आपको मतलब ये सब जानने की अभी भी मतलब बहुत जिज्ञासा है।
फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे देख रही हूँ ना कि आप मतलब अगर आप ज़्यादा ही इसको स्टॉक करें तो प्लीज़ आप मत कीजिए स्टॉक। और आपके इंटेंशन बहुत ही ट्रू एंड प्योर है। आप इस पर्सन से सिर्फ लव, ओनली लव चाहते हैं, प्यार चाहते हैं, वेरी सिंपल सा, ठीक है। मैं यहाँ पे ये देख रही हूँ, मतलब आपके पर्सन की जो फीलिंग है ना, वो सबसे पहले आपके पर्सन हर चीज़ में यही देख रहे हैं कि आखिर मुझे क्या मिलेगा इस रिश्ते में, मैं मतलब क्या चीज़ मतलब मैं लॉस्ट करूँगा अगर आपके पर्सन आपके साथ रिलेशनशिप में आएंगे तो। नेक्स्ट, ये पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं, ठीक है, मैं मानती हूँ यहाँ पे तो बहुत प्यार दिख रहा है, बहुत बहुत एक्सेस प्यार दिख रहा है, बट इन्होंने जताना मतलब छोड़ ही दिया है और उतना जताना अब ये पर्सन मतलब ऐसा कुछ नहीं करते, बट दे लव you. ये पर्सन बहुत प्यार करते हैं आपसे, बहुत लॉयल है, कमिटेड है, दिल से आपसे प्यार करते हैं, बट ये पर्सन बहुत मतलब टोल मोल करते हैं फ्रेंड्स। मुझे बिल्कुल मुझे बिल्कुल खासकर पसंद नहीं है। अब मैं आपको कड़वी बात बोलूँगी, आप बुरा मत मानेगा। ये जो पर्सन है अगर इतना दिल से आपको प्यार करते हैं, ठीक है, तो ये इतना क्यों तोल मोल करते हैं? ये तो सेल्फिशनेस की निशानी है, है ना दोस्तों, है ना फ्रेंड्स? आखिर ये कैसा प्यार है जो तोल मोल करके आपके पास आना चाहता है, बहुत बहुत प्यार भरा है। हुँ? मेरे ख्याल से फ्रेंड्स आप लोगों ने बिल्कुल ठीक किया, इस पर्सन को अवॉइड किया, इसको छोड़ दिया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैं देख रही हूँ लास्ट जो एनर्जी है, ये जो पर्सन है ना, ये खुद आएंगे आपके पास, देखिएगा। फ्रेंड्स आपको इतना एफर्ट लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है इस रिश्ते को बचाने के लिए। यहाँ पर आपकी तरफ से मतलब कोई आपको मतलब एफर्ट डालने की ज़रूरत नहीं कि ये पर्सन अपनी तरफ से खुद एफर्ट डालेंगे और अपना पहला कदम उठाएंगे, जो कि मैं साफ साफ इन कार्ड्स में देख रही हूँ। तो प्लीज़ आप लोग ऐसा मत सोचिए कि यह पर्सन प्यार नहीं करता, ये बहुत प्यार करता है, ठीक है। यहाँ तो कार्ड्स में तो बहुत प्यार दिख रहा है, बट फिर भी बहुत ये पर्सन लॉजिकल है, प्रैक्टिकल है। लेकिन फ्रेंड्स जब बात आती है दिल की, तो एक लॉजिकल, एक प्रैक्टिकल पर्सन को भी हार माननी पड़ती है। तो फ्रेंड्स लास्टली कार्ड में मैंने ये देखा कि they are going to move towards you, अचानक से आएंगे आपके लाइफ में, अचानक से कॉल या मैसेज आ सकता है इस पर्सन का। डेफिनेटली उनके इंटेंशन इंटेंशन जो है आपके प्रति वो बिल्कुल बिल्कुल प्योर है।